दोस्तों, आज की ये चिकन की रेसिपी देखिए, देखने में जितनी लजीज लग रही है दोस्तों, खाने में उससे भी ज़्यादा बढ़िया है। बनाना इसको बहुत ही आसान है, बिल्कुल आसान तरीका आज मैंने इस वीडियो में बताया है चिकन आप परफेक्टली कैसे बनाओ जिससे आपका चिकन का ग्रेवी भी अच्छा हो और वो बहुत ही अच्छे से पके। तो इसके लिए आपको कुछ कुछ चीज़ों का आपको ध्यान देना पड़ेगा जिसकी वजह से आपका जो है चिकन बहुत ही बढ़िया बनेगा। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं किरण, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग video देखना चाहते हैं, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। Let's get started. तो दोस्तों आज के लिए मैंने चिकन लिया हुआ यहाँ पे एक केजी के आसपास। दोस्तों एक टिप्स यहाँ पे है, बहुत सारे लोग जो है क्या करते हैं, टेंडर वाला चिकन लेते हैं जिसकी वजह से बहुत ही बढ़िया स्वाद नहीं आ पाता है। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगी कि चिकन हमेशा फ्रेश ले, उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया होता है। तो सबसे पहले स्टेप में हमने चिकन को मैरिनेट करना है। इसके लिए यहाँ पे हल्दी पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और नमक थोड़ा सा डाल करके, आप चाहें तो थोड़ा सा यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन चम्मच के आसपास जो है दही और उसका लगभग दो चम्मच जो है यहाँ पे नींबू का रस डाल दें। इन सभी चीज़ों को डालने से आपका चिकन बहुत ही अच्छे से मैरिनेट होगा और स्वाद जो है बहुत ही अच्छे से अंदर तक जाएगा। और यहाँ पे जो है दो चम्मच यहाँ पे मैं जो है डिसेनो का extra virgin olive oil use कर रही हूँ, जो कि दो चम्मच मैं डालूंगी। मैरिनेट करने में अक्सर इसको इस्तेमाल करते हैं। तो इसको डाल करके हमें यहाँ पे बहुत ही अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको चिकन को मैरिनेट होने के लिए लगभग तीस मिनट के लिए छोड़ना है। इससे आपका चिकन बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनेगा। तो ये पहला स्टेप है। दूसरे स्टेप में हम क्या करते हैं, कुछ कुछ मसाले होते हैं जैसे प्याज हो गया, टमाटर हो गया, अदरक लहसुन हो गया, इन सभी चीज़ों को हमें चॉप करना है। तो यहाँ पे चॉप करने के लिए मेरे पास ये बहुत ही बढ़िया जो Agaro का हैंड चॉपर है, इसका मैंने बहुत सारी वीडियोस में भी बताया हुआ कि बहुत ही बढ़िया चॉप होता है। प्याज वगैरह जैसा भी चाहिए, बहुत ज़्यादा बारीक या फिर बहुत ज़्यादा मोटा, उस दो, दो तीन तरीके का चॉप करता है। तो इस तरह से डाल के आपको बहुत ही अच्छे से जो है प्याज को चॉप करना है। तो मैंने यहाँ पे प्याज लगभग पाँच छः पीसेज ली थी चिकन के हिसाब से। और उसके बाद यहाँ पे हमने कुछ मसाले को जो है साबुत गरम जैसे साबुत मसाले जैसे कि अदरक दो इंच लिया है मैंने, दस बारह पंद्रह के आसपास लहसुन की कली ली है। और इन सभी चीज़ों को जो आपको बहुत ही अच्छे से ग्राइंड करना है। और एक चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा लिया हुआ है और one by four table spoon के आसपास ब्लैक पेपर साबुत लिया है। इसको बहुत ही अच्छे से हल्का सा पानी डाल करके आपको पीसना है। हमेशा जब इस तरह के मसाले आप कुछ भी बनाते हैं तो ऐसे मसाले आपको पीसे हुए का जो स्वाद है ना बहुत ही बढ़िया आता है। तो चिकन वगैरह में खास तौर पे कोशिश करें कि हमेशा ऐसे ही chicken masala, ये मसाला वगैरह पीस करके यूज़ करें। तो यहाँ से हमें बहुत ही अच्छे से इसको परफेक्टली हमें ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल फाइन वाला जो पेस्ट होता है ना वैसा बना लेना इस तरीके से। तो सभी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं, चलते इसको बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ली है और इसमें यहाँ पे मैं ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ। डिसैनो का Extra Light Olive Oil है जो कि चिकन के स्वाद को ज़बरदस्त बढ़ा देता है। आप इसकी जगह मस्टर्ड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चार से पाँच चम्मच आपको तेल की ज़रूरत पड़ेगी। एक चम्मच यहाँ पे जीरा डाल दे, एक तेज पत्ता, एक लाल मिर्ची डाल दे तड़का के लिए।
और उसके बाद जैसे ये पक जाएगा, इसके हमने जो चॉप किया हुआ प्याज है वो इसके अंदर डाल देते हैं। और इसको डाल करके दोस्तों यहाँ पे आपको जो है बिल्कुल जो लाइट वाला ब्राउन होता है ना, गोल्डन ब्राउन, वैसा ब्राउन होने तक इसको जो आपको फ्राई करना है। तो कंटिन्यू चलाते हुए आपको इसको फ्राई करें तो सुनहरा कलर जैसे आपका जो है प्याज का आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही अच्छे से आ गया है। इसमें हमने जो अभी मसाला ग्राइंड किया है उस मसाले को इसके अंदर डाल करके अब इसको दो मिनट तक आप इसको अच्छे से फ्राई कर सकते हैं, जब तक आपका मसाला अच्छे से फ्राई नहीं हो जाता। और उसके बाद हमने जो दो मिनट के बाद ही देखिएगा कि बहुत ही अच्छे से मसाले से हमको अच्छी से खुशबू आ रही है। तो उसके बाद हम जो है कुछ कुछ मसाले और ऐड करेंगे, जैसे हल्दी पाउडर हो गया। तो हल्दी पाउडर यहाँ पे मैं एक चम्मच डालूंगी और लाल मिर्ची पाउडर जो है उसके बाद लाल मिर्ची पाउडर यहाँ पे मैं ले रही हूँ दो चम्मच के आसपास। आप दो से तीन डाल सकते हैं अपने तीखा और के हिसाब से जितना तीखा खाते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ पे धनिया का पाउडर लगभग दो से चम्मच से तीन चम्मच डाल दे, क्योंकि समटाइम चिकन कभी ज़्यादा कम हो जाता है और जब हम प्याज डालते हैं तो उसमें मीठापन ना रहे, इसलिए मसाला थोड़ा ज़्यादा करके मसालेदार बनाए तो बढ़िया आता है स्वाद। और उसके बाद यहाँ पे नमक आपको स्वाद के हिसाब से रखना। ऑलरेडी हमने मैरिनेट करने के टाइम पे भी कुछ मसाले ऐड किए थे, नमक ऐड किए थे, इसलिए उसी हिसाब को उसको ध्यान में रखते हुए आपको सभी मसाले यहाँ पे ऐड करने और सभी चीज़ों को दो मिनट तक हमें बहुत ही अच्छे से फ्राई करते हुए आपको चलाते हुए फ्राई करना है। यहाँ पे मैंने फिर दो टमाटर को बहुत ही अच्छे से सेम हैंड चॉपर में चॉप किया हुआ है। बहुत ही बढ़िया सा जो है आपको मसाले को पीसने की जरूरत नहीं पड़ती, बहुत ही अच्छे से वो चॉप कर देता है। उसको डाल करके भी हमने दो मिनट फ्राई कर लिया। दो मिनट के बाद हमने जो मैरिनेट किया हुआ चिकन हमने रखा था तीस मिनट के लिए, वो तीस मिनट के बाद जो है आप मैरिनेटेड चिकन इसके अंदर डाल दे और डालने के बाद इसको आपको चलाना है कंटिन्यू। और इस कुछ ही देर में देखिएगा कि इसका जो कलर है ना, पिंक जैसे चिकन पिंक होता है तो उसका कलर कुछ ही देर में जो वाइटिश में आ जाएगा। तो आपको इसको कंटिन्यू चलाना है कुछ देर तक, लगभग दो से तीन मिनट तक चलाइए। कुछ ही देर में ये देखिए चिकन का कलर जो है बिल्कुल वाइट हो गया, इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। तो आपको कब तक इसको फ्राई करना है, जब तक इसका जो जो क्या बोलते हैं, इसके अंदर से तेल जो है ऊपर ऊपर दिखना ना लगे। आप देख सकते हैं ये ऑयल बहुत ही अच्छे से सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो और इसको कुछ देर आपको और फ्राई करना है। कुछ ही देर में जो है बहुत ही अच्छे से जो है ना इसका तेल ऊपर ऊपर दिखना शुरू हो जाएगा आपको। ये देखिए, इसका मतलब आपका चिकन भी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया, मसाले सारे बहुत ही अच्छे फ्राई हो गए, उसके अंदर से एक अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो आपको यहाँ पे डालना है chicken masala पाउडर एक चम्मच और इसको डाल करके आपको एक बार अच्छे से इसको चला देना है। ये देखिए चिकन का कलर और इसकी जो जो लुक है इतनी अट्रैक्टिव लग रही है कि आपको इस टाइम पे भी खा सकते हैं। पर इस टाइम थोड़ा चिकन कच्चा रहता है, इसलिए थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम कुक करेंगे। तो पानी डाल करके यहाँ पे आपको इसको अच्छे से चला देना है और थोड़ा सा इसके ऊपर जो है धनिया का पत्ता स्प्रिंकल कर देना है, कटे हुए धनिया का पत्ता। और फिर उसके बाद यहाँ पे दोस्तों इसको ढक करके आपको पकाना है लगभग 10 मिनट तक मिनिमम गैस पे, मीडियम मतलब मीडियम जो से लो वाला जो गैस होता है उस पर पकाना है 10 मिनट तक। और 10 मिनट के बाद देखिए ये पूरी तरह से जो है तेल ऊपर पर आ चुका है। इसकी ग्रेवी इतनी परफेक्ट बनी होगी, इतनी टेस्टी बनी है दोस्तों, मैं क्या बताऊं आपको। आप आराम से ये वाला जो चिकन है चावल के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही बढ़िया कंसिस्टेंसी हुई है ग्रेवी की। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और यहाँ पे आप गर्मा गर्म इसको सर्व कर सकते हैं।
बहुत ही अच्छे से पका है, बहुत ही ज़्यादा कच्चा नहीं है और जो मसाले इसके फ्राई हुए हैं ना, मैं बहुत ही मतलब बहुत ही टेस्टी बना हुआ है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी, ज़्यादा मतलब भारी नहीं है, आप आराम से इसको ट्राई कर सकते हैं। तो कैसा लगा दोस्तों आपको आज का ये रेसिपी बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान है, बिगिनर है तो आप इस तरह का चिकन ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। आप मुझे फेसबुक पेज पे फॉलो कर सकते हैं और ऐसे इंटरेस्टिंग video देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, love you all, see you soon.